तो जैसे कि आप सामने याँ पर देख पा रहे हो Realme Nargo 10 है और Realme Nargo 10 तो सबसे पहले हम प्राइस की बात करें इसकी प्राइस 8,499 रुपए है इससे पहले आपको बता दे कि दोनों ही फोन में केवल एक ही एक वैरेंट को तो यहाँ पर आपको 4GV RAM प्लस 128GV की स्टोरेज मिलती है जिसमें जिसकी प्राइस 11,999 रुपए है मैं इस दोनों ही फोन की बिक्री की बात करें तो यह जो है आपको 22 माई से जो है से लिए फिलिपकार्ट पर जो है उपलद हो जाएगा आप इसको वहाँ से ले सकते हो रेड्मी नार्जो 10A को और जो नार्जो 10 है इसकी जो सेल है यह 18 माई से ही स्टार्ट हो जाएगी यह भी फिलिपकार्ट पर ही आपको देखने को मिलेगा अब आई दोनों फोन्स के डिस्पले के वरब जानते हैं तो नार्जो 10A में आपको 6.5 इंस का 4D प्लस डिस्पले यहाँ पर मिलता है जो कि बॉटर ड्रॉप नॉच के साथ यहाँ पर आता है वह इसके लवाँ नार्जो 10 की बात करें तो इसमें भी आपको सेम यही डिस्पले देखने को मिलता है 6.5 इंस का जो कि 5D प्लस डिस्पले के साथ में आता है तो आई अब बात करते हैं पर्फोर्मेंस की तो आपको नार्जो 10A में जो है आपको मीडिया टेक हिलियो जी स्वेंटी प्रोसेसर देखने को मिलता है सबसे पहले बता दे कि दोनों ही फोन्स में आपको गेमिंग प्रोसेसर देखने को मिलता है यानि अगर आप गेमिंग का सौक रखते हो तो आपके लिए काफ़े अच्छी पर्फोर्मेंस इन दोनों ही बजट फोन में देखने को मिलने वाली है वहीं इसी के साथ नार्जो 10 में आपको MediaTek Helio G80 प्रोसेसर देखने को मिलता है जो कि यह पहला स्मार्टफोन बन जाता है इस प्रोसेसर के साथ में आने वाला तो यानि अगर आपको PUBG का सौक है या फिर और कोई गेम आप खेलते हो तो आपको इन दोनों ही फोन्स में गेमिंग को लेकर कोई भी सिकायत यहाँ पर नहीं मिलने वाली है दोस्तों आप मैं नार्जो 10A और 10 को जो है केवल 10A और 10E बोलूँगा तो आगे आप धन्ने के गया कैमरे की बात करें तो 10A में आपको AI triple rear camera setup देखने को मिलता है जिसमें 12 megapixel का primary camera दिया गया है 2 megapixel का secondary camera दिया गया है और जो तीसरा है वो 2 megapixel का macro sensor यहाँ पर दिया गया है वही नार्जो 10 की बात करें तो इसमें आपको 48 megapixel का AI coid camera setup यहाँ पर आपको देखने को मिलता है जिसमें 48 megapixel का primary camera दिया गया है secondary camera की बात करें तो 8 megapixel का है इसके लावा 2 megapixel का portrait lens और 2 megapixel का micro lens यहाँ पर दिया गया है वही front camera की बात करें तो नारजो 10A में 5 megapixel का front camera दिया गया है इसके साथ नारजो 10 की बात करें तो इसमें आपको 16 megapixel का front camera दिया गया है इसके लब बैटरी की बात करें तो नारजो 10A में आपको 5000 mhk बड़ी बैटरी मिल जाती है साथ ही यहाँ पर आपको reverse charging का भी support मिलता है वहीं इसके लब नारजो 10 की बात करें तो इसमें भी आपको 5000 mhk बड़ी बैटरी मिल जाती है लेकिन इस अहां पर आपको 18W की fast charging का support तो मिलता है साथ में आप पर reverse charging का भी support आपको मिलता है लेकिन नार्जो 10A में आपको कोई भी fast charging का support नहीं मिलता है केवल औ केवल reverse charging का support वहां पर दिया गया है दोस्तों फिर वहां पर उसकी price भी काफी कम है दोस्तो finally conclusion की बात करें तो दोनों ही phones में हमें difference देखने को मिलता है चाहें वो camera की बात करें चाहें बैटरी की बात करें चाहें performance की बात करें और फिर चाहें वो price की बात हो तो सभी में हमें difference देखने को मिलता है ऐसा कुछ नहीं है फिलाल के लिए मेरे comparison था 10 A और 10 के 20 में मेरे ख्याल सा सारे doubt आपके यहाँ पर clear हो गया होंगे इसके लवा उस्तो और भी comparison वीडियो आने वाले हैं नारजो 10 A को लिकर तो अभी से चैनल को subscribe कर लेजिए साथ में वैल आइकन को प्रस कर लेजिए इसके लवा आपका कोई सवाल हो तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में मुझे पूछ सकते हो साथ याप इंस्टाग्राम पर मुझे फालो कर लेजिए वहाँ पर भी अपने सवाल आप मुझे पूछ सकते हो तो मिलते हैं नेक्स्ट केंपेरिजन वीडियो में तो नमस्कार उस्तों जैन